नमस्कार एवं स्वागत आप सभी मित्रों का एक बार फिर से हमारे YouTube channel STUDY POINT में। आज फिर से आपके सामने एक जनरल साइंस की क्लास आपके सामने लेकर के आए हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इसमें 50 प्रश्न हम करने वाले हैं। और आपको इस पेपर में ये क्वेश्चन ईजी लगते हैं, लेकिन जब आप एग्ज़ाम देते हैं तब ये हमको टफ लगने शुरू हो जाते हैं। तो हम एक लेवल से शुरू कर रहे हैं, यानी कि ईजी से मॉडरेट की तरफ हम जा रहे हैं। तो हम पहले सरल सरल क्वेश्चनों को देखेंगे और एक साइड हमारे चलता रहेगा जो टॉपिक वाइज हमारा चल रहा है, ठीक है, बायो का टॉपिक वाइज चल रहा है तो उसको हम चलाते रहेंगे। तो हम शुरू करते हैं जो आपके पशुधन प्रसार अधिकारी और फॉरेस्टर के लिए इम्पोर्टेंट है। ये साइंस की जो वीडियोस हैं, ये साइंस का जो मैटर है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। आज की, आज का पहला क्वेश्चन है हमारा, कार्य का मात्रक है। कार्य का मात्रक है, तो कार्य का मात्रक क्या होता है? जूल होता है, ये सभी को पता है। इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, जूल। दूसरा क्वेश्चन हमारा, प्रकाश वर्ष की इकाई है। प्रकाश वर्ष की इकाई है, तो प्रकाश वर्ष की इकाई हो जाएगी, क्या हो जाएगी? प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? तो ये है दूरी की इकाई है आपका प्रकाश वर्ष। प्रकाश वर्ष में क्या नापा जाता है? दूरी को मापा जाता है। एम्पियर मात्रक है। एम्पियर किस चीज़ का मात्रक है? तो एम्पियर हो जाएगा इसका ऑप्शन सी, विद्युत धारा का मात्रक है एम्पियर। चौथा क्वेश्चन है, पार्सेक इकाई है। तो पार्सेक किस चीज़ की इकाई होगी? तो पार्सेक होगी दूरी की इकाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाब का मात्रक है। दाब का मात्रक है, तो दाब का मात्रक होता है पास्कल, ठीक है। छठवां प्रश्न है, अदिश राशि है। तो अदिश राशि इसमें से कौन सी है? हम सब इंटर का जो ये साइंस है इसमें देखते हैं कि अदिश सदिश राशियाँ हम पढ़ते हैं, बीमाएँ हम पढ़ते हैं, अदिश सदिश पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसमें हो जाएगा ऊर्जा क्या है? अदिश राशि है। अब इसमें देखते हैं निम्नलिखित में से सदिश राशि है, तो इसमें से सदिश राशि कौन सी है? तो इसमें से वो हो जाएगा वेग आपका क्या है? सदिश राशि है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आठवां प्रश्न, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? तो ये की जाती है, इसका ऑप्शन सी हो जाएगा, द्रव्यमान प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शून्य में स्वतंत्र रूप से गिर से गिरने वाली वस्तुओं की का अब ऑप्शन है इसमें समान गति होती है, समान वेग होता है, समान त्वरण होता है या समान बल होता है। तो इसमें इसका आंसर हो जाएगा समान वेग होता है, इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। दसवां प्रश्न पे चलते हैं, जब दो केजी वाले द्रव्यमान पर पाँच न्यूटन का बल लगता है तो उत्पन्न होने वाला त्वरण होगा। तो इसको हम फॉर्मूले से सॉल्व करते हैं तो इसका आंसर आ जाएगा आपका 2.5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। ग्यारहवां प्रश्न है, किसी भी स्थिर गतिशील वस्तु की स्थिति और दिशा में जब तक कोई परिवर्तन नहीं होता तब तक उस पर कोई बाह्य बल सक्रिय नहीं, सक्रिय न हो, यह है। तो यह किसका नियम है? देखो तो इसका हो जाएगा आपका किसका नियम है? तो न्यूटन का गति विषयक प्रथम नियम है, ठीक है। जब तक किसी वस्तु को की गतिशील वस्तु की स्थिति और दिशा में जब तक कोई परिवर्तन न किया जाए तो उस पर कोई बाह्य बल सक्रिय नहीं होता। तो यह है न्यूटन का प्रथम नियम, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम बारहवें प्रश्न पे अपने। रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो रॉकेट करता है संवेग संरक्षण के नियम पर कार्य। तेरहवां प्रश्न है, अश्व यदि एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो अश्वारोही के गिरने की आशंका का कारण है, यानी कि घोड़ा अगर घोड़ा चलाने वाले को एकाएक चलना प्रारंभ कर दे, सीधे चलना प्रारंभ कर दे तो अश्वारोही के गिरने की आशंका का कारण क्या होता है? तो ये हो जाएगा आपका इसका ऑप्शन सी, विश्राम जड़त्व, ठीक है। चौदह प्रश्न है, बल का गुणनफल है, तो बल का गुणनफल यहाँ पर हो जाएगा आपका द्रव्यमान और त्वरण का, ठीक है। तो इसमें फॉर्मूला लगता है F equal to M into A. तो बल क्या है, इसके गुणनफल है द्रव्यमान और त्वरण का, ठीक है। नेक्स्ट है, शरीर का वजन होता है, तो शरीर का वजन सबसे अधिक होता है ध्रुवों पर, ठीक है, ध्रुवों पर अधिकतम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सोलहवां, किसी मनुष्य का भार पृथ्वी पर यदि 600 न्यूटन है तब चंद्रमा पर उसका भार कितना होगा? तो चंद्रमा पर उसका भार हो जाएगा 100 न्यूटन, ठीक है। यदि पृथ्वी पर 600 न्यूटन है तो चंद्रमा पर हो जाएगा उसका भार 100 न्यूटन का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रहवां, संसार में किस फसल का उत्पादन तथा क्षेत्रफल सर्वाधिक है? तो संसार में किस फसल का उत्पादन और क्षेत्रफल सबसे अधिक है? तो ये है धान का, इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। मक्का की पत्तियों के शीर्ष का सफ़ेद सूचक है, मक्का की पत्तियों के शीर्ष का सफ़ेद सूचक, यानी कि मक्का की अगर पत्तियां सफ़ेद हो जाती है तो वो किसका सूचक है? तो ये है इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, जिंक की कमी, ठीक है। उन्नीसवां प्रश्न है, सर्वाधिक कार्बोहाइड्रेट किस खाद्यान्न में पाया जाता है? सर्वाधिक कार्बोहाइड्रेट किस खाद्यान्न में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है, इसका ऑप्शन सी हो जाएगा मक्का में। नेक्स्ट है, दलहन का सर्वाधिक उपभोक्ता राष्ट्र कौन है? दलहन का सर्वाधिक उपभोक्ता राष्ट्र कौन है? तो ये है भारत, ठीक है, भारत है दलहन में सबसे सर्वाधिक उपभोक्ता राष्ट्र। इक्कीसवां प्रश्न है, विश्व में कपास का सर्वाधिक क्षेत्रफल पाया जाता है। विश्व में कपास का सर्वाधिक क्षेत्रफल पाया जाता है, तो कपास का सर्वाधिक क्षेत्रफल है भारत में, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्यूरिंग की क्रिया ये है, क्यूरिंग की क्रिया किस फसल में संपन्न की जाती है? क्यूरिंग की क्रिया किस फसल में संपन्न की जाती है? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका बी, तंबाकू में, ऑप्शन बी सही हो जाएगा तंबाकू में। अगला क्वेश्चन है तेईसवां, आयरन की सर्वाधिक मात्रा किस में पाई जाती है? तो आयरन की सबसे ज़्यादा मात्रा पाई जाती है, इसका ऑप्शन ए हो जाएगा सेब में पाई जाती है।
अब अगला क्वेश्चन है, सेब उत्पादन में शीर्ष राज्य है। तो सेब उत्पादन में सबसे शीर्ष पर राज्य है वो है जम्मू एवं कश्मीर। पच्चीसवां प्रश्न है, कुफरी किस फसल की किस्म है? कुफरी किस फसल की किस्म है? तो ये है कुफरी आलू की किस्म है कुफरी। पच्चीसवां प्रश्न, चाय का जन्म स्थान कहाँ है? तो ये सामान्य प्रश्न है, चाय का जन्म स्थान है चीन। सत्ताईसवां प्रश्न हम पर चलते हैं, केंद्रीय धान संस्थान कटक के वैज्ञानिक द्वारा विश्व का प्रथम अत्युत्तम धान का नामकरण हुआ। तो किस नाम से केंद्रीय धान संस्थान कहाँ है? यहाँ पर आपके दो क्वेश्चन क्लियर हो जाते हैं। केंद्रीय धान संस्थान कहाँ है? कटक में है, ठीक है। तो कटक के वैज्ञानिकों ने द्वारा विश्व का अत्युत्तम धान यानी कि आधुनिक धान का नामकरण किस नाम से किया गया है, यह क्वेश्चन पूछ रहा है। तो ये हो जाएगा आपका लूनी श्री, लूनी श्री नाम इसको दिया गया है। अगला प्रश्न, पके हुए अंगूरों में होता है, जो पके हुए अंगूर होते हैं उनमें क्या होता है? तो उसमें होता है ग्लूकोज, ठीक है। इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। उनतीसवां प्रश्न है, संसार में सर्वाधिक भैंसों की संख्या कहाँ पाई जाती है? संसार में सर्वाधिक भैंसों की संख्या कहाँ पाई जाती है? ठीक है, तो संसार में सबसे ज़्यादा भैंसों की संख्या होती है, इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका ट्वेंटी नाइन के क्वेश्चन का भारत में, ठीक है, ऑप्शन सी। तीसरा प्रश्न है, भारत में संपूर्ण दूध उत्पादन में सर्वाधिक योगदान किस संवर्ग के पशुओं का है? तो ये है भैंस का, ठीक है, इसका ऑप्शन बी हो जाएगा, भैंस का है। इकतीसवां प्रश्न है, संसार में सर्वाधिक दूध उत्पादन किस नस्ल की भैंस से प्राप्त होता है? तो संसार में सर्वाधिक दूध उत्पादन होता है भदावरी नस्ल की भैंस का, भदावरी नस्ल की। मेरिनो नामक प्रजाति से सर्वाधिक ऊन प्राप्त होता है, यह प्रजाति किस वर्ग का पशु है? तो मेरिनो किस नाम नामक प्रजाति है जो उससे सबसे ज़्यादा ऊन प्राप्त होती है, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ पे फिर आपको क्लियर हो गया कि सर्वाधिक ऊन किस पशु से प्राप्त होता है, तो ये होती है मेरिनो नामक प्रजाति से। और यह किसकी है? तो ये है भेड़ की प्रजाति, इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, भेड़ की प्रजाति है मेरिनो। तैंतीसवां प्रश्न है, जमुनापारी क्या है? तो जमुनापारी एक भेड़ की नस्ल है, ठीक है, सॉरी बकरी की नस्ल है एक जमुनापारी। अगला क्वेश्चन है, बकरी की ऊन के लिए सुप्रसिद्ध नस्ल है। तो बकरी की ऊन के लिए सबसे सुप्रसिद्ध नस्ल है पश्मीना, ठीक है। पैंतीसवां प्रश्न, सुप्रसिद्ध अंगूरा ऊन किससे प्राप्त की जाती है? बार बार ही क्वेश्चन आता है, पूछा जाता है। सुप्रसिद्ध अंगूरा ऊन, अंगूरा ऊन किससे प्राप्त की जाती है? ये की जाती है खरगोश से, ठीक है। पैंतीसवां प्रश्न है, विश्व में दूध की रानी उपमा किस बकरी नस्ल को प्रदान की गई है? तो दूध की रानी किसे कहा जाता है? किस बकरी की नस्ल को? सानेन बकरी की नस्ल को कहा जाता है दूध की रानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सैंतीसवां प्रश्न, राष्ट्रीय ऊँट अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो ये है बीकानेर में स्थित है राष्ट्रीय ऊन अनुसंधान केंद्र। अगला प्रश्न, आधुनिक गेहूं में गुणसूत्रों की संख्या है, तो ये है बयालीस, इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। उनचालीसवां प्रश्न, जया और रत्ना किसमें है, या जया और रत्ना किस फसल की किस्में है? तो ये हो जाएगी चावल की।
ठीक है, चालीसवां प्रश्न, विश्व में रेशम का प्रचलन सर्वप्रथम कहाँ माना जाता है? तो विश्व में रेशम रेशम का प्रचलन जो माना जाता है वो हुआ था चीन में। इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, चीन में। इकतालीसवां प्रश्न, भारत में हरित क्रांति किस फसल के कारण हुई थी? भारत में हरित क्रांति किस फसल के कारण हुई थी? तो ये हुई थी गेहूं के कारण। इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। बयालीसवां प्रश्न, मधुमेह कौन सी शर्करा सर्वाधिक पाई जाती है? मधुमेह कौन सी शर्करा सर्वाधिक पाई जाती है? यानी कि मधु यानी कि आपका हो जाएगा जो आपका शहद होता है, उसमें कौन सी शर्करा सर्वाधिक पाई जाती है? तो ग्लूकोज व फ्रक्टोज इसमें सबसे ज़्यादा पाया जाता है। इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। तैंतालीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सी नस्ल वाली गाय अधिक दूध दे देती है? कौन सी नस्ल वाली गाय अधिक दूध देती है? तो तैंतालीसवां प्रश्न का हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, साहिवाल जो गाय होती है वो सबसे ज़्यादा दूध देती है। चौवालीसवां प्रश्न है, राष्ट्रीय दुग्ध दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? राष्ट्रीय दुग्ध दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? ये मनाया जाता है छब्बीस नवंबर का। इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। विश्व में दुग्ध उत्पादन में भारत का स्थान है, तो भारत का स्थान है दुग्ध उत्पादन में यह है प्रथम स्थान। छियालीसवां प्रश्न है, भारतीय पशु चिकित्सा विज्ञान अनुसंधान संस्थान अवस्थित है, तो छियालीसवां प्रश्न का हो जाएगा आपका बरेली में। इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। सैंतालीसवां प्रश्न है, एनडीआरआई स्थित है, एनडीआरआई स्थित है, तो यह है आपका करनाल में स्थित है एनडीआरआई। अड़तालीसवां प्रश्न, किस विटामिन की कमी से रतौंधी रोग होता है? तो किस विटामिन की कमी से होता है ये सभी जानते हैं, विटामिन ए की कमी से होता है रतौंधी रोग। उनपचासवां प्रश्न है, शरीर के लिए ऊर्जा का मुख्य स्रोत है, शरीर के लिए ऊर्जा का मुख्य स्रोत है, तो ये होता है कार्बोहाइड्रेट। और अंतिम प्रश्न है आज की सीरीज का, यह है एक ग्राम वसा से कुल ऊर्जा मिलती है, तो एक ग्राम वसा से कितनी ऊर्जा मिलती है? Nine point four five kilo calorie ऊर्जा मिलती है। ठीक है, तो ये थे आज के हमारे पचास प्रश्न जनरल साइंस की, आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। आगे भी हम इस तरह की सीरीज़ लेकर के आएंगे आपसे, तो हमारे साथ जुड़े रहिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।